रेवाडी में अपराधियों का आतंक बढ़ता जा रहा है गुरू अर्साम को भी धारू हेडा में बिकानेर मिस्टान भंडार पर बाइत सवार दो यूकों ने फाइरिंग की और मोके से फरार हो गई इस मामले में पुलिस ने एक नाम जद सहीत दो आरोपियों के खिलाफ हत्या की परियास की धाराओ के तैत केस दर्ज कर तक्सित सुरू कर दिया है जानकारी के मुताबिक मूल रूप से अटेली के पास राता गाओं के रहने वाले यस्वीर ने धारू हेडा के नंदराम पु पीड जादा होने के कान हमलावरों ने भार से ही यस्वीर पर फायर कर दिया जिस से दुकान का सिसा तूट गया और वो बाल बाल बच गए इस घटना की सूचना तुरिंद पुलिस को दी गई यस्वीर ने बताया कि धावडा के रहने वाले रिसब नाम के युवक ने पुछना दी गई थी और पुलिस ने आरोपी रिसब उसके पिता और भाई की मौजूदगी में समझोता करा दिया था लेकिन अब तीन दिन बाद रिसब ने यस्वीर पर उस वक्त फारिंग कर दी जब वो दुकान में बैठा हुआ था लेकिन यहाँ का निमत ये रही कि पुली यस्वीर को ना लगकर दुकान के सीसे में जा लगी और यस्वीर बालबाल बच गए इस मामले में यस्वीर के सिकायत पर नंधराम पुर्मास रोड के रहने वाले रिसब और उसके एक साथी पर हत्या का पर्यास, आमस्एक्ट और जान से मारने की धमकी देने की ध